Invalid agreement का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Invalid agreement का मतलब होता है कि जब कोई एग्रीमेंट वैलिड नहीं होता या अमान्य होता है तो उसको हम Invalid agreement कहते हैं। एग्रीमेंट का मतलब होता है कोई समझौता या कोई अनुबंध। तो Invalid agreement का मतलब हुआ कि अमान्य समझौता या अमान्य अनुबंध, यानी कि जिस भी अनुबंध के जिस भी एग्रीमेंट की बात कर रही हैं वो वैलिड नहीं है, वो अमान्य है, इनवैलिड है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।